हेलो बच्चे, आज हम लोग डिस्कस करेंगे new topic redistribution of charges. हम लोग अभी तक पढ़े थे क्या, कैपेसिटर, कैपेसिटर में एनर्जी स्टोर लास्ट में पढ़े थे लास्ट क्लास में, और उसी में निकाले थे लास्ट जो टॉपिक था वो एनर्जी डेंसिटी, ठीक है ना। तो ये चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे। जैसे ये कंडक्टर से ए और बी, ठीक है ना, ये पॉजिटिवली चार्ज है, बी भी पॉजिटिवली चार्ज है। इस पे इनिशियली जो चार्ज है, इस पे इनिशियल स्टेट की बात करूं, इनिशियल जो चार्ज है ए बी, ए पे कितना है Q1, इस पे चार्ज इनिशियली क्या है Q1, और बी पे क्या है इनिशियली चार्ज Q2, और इन दोनों के बीच का जो पोटेंशियल है इसका V1 है इनिशियल पोटेंशियल, और इसका क्या है V2 है। तो initial potential V1 and V2, और इसका CAPACITANCE C1 है और ये इसका C2 है। तो CAPACITANCE C1 and C2। अब तो बताओ आप लोग, तो इनिशियल चार्ज जो Q1 is equal to क्या हो जाएगा C1V, ठीक है ना, charge Q2 is equal to क्या हो जाएगा C2V हो जाएगा। अब क्या कर रहे हैं, यहां पे दोनों कंडक्टर्स को एक थिन वायर से कनेक्ट कर दिए, थिन वायर से कनेक्ट कर दिए, ठीक है ना। अब कनेक्ट कर दिए वायर से तो क्या होगा, चार्ज क्या होगा, चार्ज का ट्रांसफर होगा, और चार्ज ट्रांसफर किधर से होगा, higher potential to lower potential. और चार्ज कब तक ट्रांसफर होगा, जब तक कि ए और बी दोनों का पोटेंशियल क्या हो जाए, सेम ना हो जाए, ठीक है ना। तो अब हम जब क्या किए हैं, when two conductors, conductors are connected, दोनों को कनेक्ट कर दिए हैं, ठीक है ना, कनेक्ट कर दिए तो बताओ अब दोनों को कनेक्ट किए तो अब फिर भी टोटल चार्ज की बात करूं, टोटल चार्ज क्या होगा, रिमेन कांस्टेंट रहेगा कि नहीं, रिमेन कांस्टेंट। और कितना होगा total charge, Q, Q one plus Q two, होगा कि नहीं? टोटल चार्ज तो कांस्टेंट रहना है। मान लो इस पे Q1 था स्टार्टिंग में और Q2 है, तो टोटल चार्ज कांस्टेंट रहेगा Q1 plus Q2। अब हम बात करते हैं जो इसका चार्ज ट्रांसफर किधर से किधर होगा। मान लो A का हायर पोटेंशियल है और B is a lower potential, तो A से किधर होगा ट्रांसफर? A से B के तरफ होगा। और कब तक ट्रांसफर होगा चार्ज? जब तक कि दोनों का पोटेंशियल कॉमन हो जाए। तो दोनों का कॉमन पोटेंशियल V ले लिए, तो टोटल जो common potential V, common potential, potential is equal to क्या हो जाएगा? V total charge, total charge divided by Q is equal to CV होता है ना, पेरेंट्स फॉर्मूला जो है Q is equal to, Q is equal to CV, तो V is equal to क्या होगा? Q by C। तो टोटल CAPACITANCE, टोटल CAPACITANCE, ठीक है ना। तो V क्या है बताओ, V टोटल चार्ज क्या होगा बताओ? Q1 plus Q2, total charge Q1 plus Q2। और टोटल CAPACITANCE क्या होगा, दोनों को कनेक्ट किए हैं तो C1 और C2, तो क्या हो जाएगा बताओ? C1 plus C2। और Q1 is equal to क्या है? C1 V1, तो लिख सकते हैं Q1 is equal to C1 V1, अब plus Q2 is equal to क्या है? C2, इनिशियली क्या है? C2, ये होगा V2, ठीक है ना। तो ये हो गया C2 V2 divided by total capacitance C1 plus C2, ठीक है ना। ये तो हो गया जब चार्ज कॉमन पोटेंशियल, हम लोग यहां से यहां याद रखना है आप लोगों को कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला, जो चार्ज ट्रांसफर होगा हायर टू लोअर, और तब तक चार्ज ट्रांसफर हो जाए जब तक, तब तक चार्ज ट्रांसफर होगा जब तक कि दोनों का पोटेंशियल सेम ना हो जाए, और कॉमन वो जो सेम पोटेंशियल है उसी को क्या बोलते हैं? कॉमन पोटेंशियल। और कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला हो जाएगा C one V one plus C two V two divided by C one plus C two. अब, अब देखो चार्ज तो इस पे क्यू वन था इनिशियली, इस पे क्या था? Q two. चार्ज Q1 और Q2 था। अब चार्ज तो यहां से निकल रहा है ना, तो A और B पे दोनों पे क्या होगा? चार्ज का REDISTRIBUTION होगा ना। चार्ज का क्या होगा? REDISTRIBUTION, क्योंकि चार्ज तो ट्रांसफर हो रहा है। तो कंसीडर कर लो REDISTRIBUTION ऑफ चार्ज क्या होगा? REDISTRIBUTION, REDISTRIBUTION ऑफ चार्जेस क्या होगा बताओ? चार्ज मान लो यहाँ का फाइनल जो चार्ज है Q1 डैश और इसका फाइनल चार्ज क्या ले लिए Q2 डैश। Q1 और Q2 डैश होगा ना, तो बताओ ये Q1, Q1 is equal to क्या होगा बताओ? Q1 dash is equal to C1 V। अब पोटेंशियल तो दोनों का क्या हो जाएगा, अब इसका भी V हो जाएगा, इसका भी V हो जाएगा जब कनेक्ट कर दिए तब। अब Q2 क्या हो जाएगा, Q2 डैश C2 V होगा कि नहीं बताओ। अब इसको लिख सकते हैं ऐसे Q1 dash by Q2 dash equal to C1 V divided by C2 V, तो ये कैंसिल आउट होगा तो Q1 by Q2 dash क्या हो जाएगा C1 by C2, ठीक है ना। तो ये याद रखना अपने को रिडिस्ट्रीब्यूशन चार्ज, ठीक है ना, कब तक चार्ज ट्रांसफर होगा तभी अभी बता दिए थे, जो चार्ज तब तक ट्रांसफर होगा जब तक कि दोनों का पोटेंशियल इक्वल ना हो जाए। दोनों का पोटेंशियल इक्वल हो गया तो चार्ज इसका Q1 डैश, इसका क्या हो गया Q2 डैश, तो Q1 dash equal to C1 V, क्योंकि पोटेंशियल तो अब V है और इसका भी V है, तो Q2 dash equal to C two, C two V, और ये दोनों को डिवाइड कर दिए तो ये न्यूमेरिकल्स में ये सब यूज करेंगे, ठीक है ना। अब है नेक्स्ट जो दो, अब ये कंडक्टर्स को कनेक्ट किए ना तो एनर्जी में लॉस कितना होगा, ये फॉर्मूला याद रखना है, अभी यूज करेंगे अब, ठीक है ना। जो लॉस ऑफ एनर्जी हमें कैलकुलेट करना है, लॉस ऑफ एनर्जी, ठीक है ना, एनर्जी लॉस हमें कैलकुलेट करना है जो कितना होगा। देखो कॉमन पोटेंशियल क्या आ गया था, common potential V is equal to C one V one plus C two V two divided by C one plus C two, आया था ना। अब देखो, अब प्रीवियस लेक्चर में हम लोग किए थे energy store in a capacitor, ठीक है ना। एनर्जी स्टोर कैपेसिटर का क्या होता है, हाफ सी वी स्क्वायर। तो इनिशियल एनर्जी यू इनिशियल क्या होगा, हाफ, दो कैपेसिटर था तो C one plus C two. अभी अभी देखे थे ये जो कंडक्टर इसका इनिशियल क्या था, V one, capacitance C one, potential V one, ठीक है ना। ये वाला जो कैपेसिटर इसका cap-, capacitance C to और पोटेंशियल we to, तो initial potential energy U initial होगा, क्या होगा, हाफ सी वन V one का होल स्क्वायर अब plus half C two V two का होल स्क्वायर, ठीक है। ये इनिशियल हो गया। अब अब क्या किए थे इन दोनों को, एक कनेक्टिंग वायर से किए थे कनेक्ट, तो दोनों का अब क्या चेंज हुआ था, पोटेंशियल सेम हो गया था दोनों का। तो you final जो होगा, you final वो क्या होगा बताओ, हाफ सी वन we का होल स्क्वायर। अब देखो इसका भी पोटेंशियल we, इसका भी पोटेंशियल we, तो half C one V square अब plus half C two V square. तो you final क्या हो जाएगा बताओ, हाफ। तो इसमें से देखो we square common लेंगे और हाफ भी कॉमन ले लेते, तो ये बताओ C one plus C two V square, और वी की वैल्यू यहाँ दे देते हैं, ठीक है ना, वी की वैल्यू दे देते हैं। तो अभी अभी रुको, इसके बाद देते हैं एक स्टेप। तो देखो लॉस कितना होगा एनर्जी, लॉस अब कैलकुलेट करते हैं। तो लॉस ऑफ एनर्जी, लॉस कितना होगा, लॉस कब होगा, जब एनर्जी में लॉस कब होगा बताओ, जब इनिशियल एनर्जी फाइनल एनर्जी से क्या होना चाहिए, फाइनल एनर्जी से क्या होना चाहिए, ज्यादा, initial energy is greater than final energy, तब लॉस होगा। तो हम लोग क्या करते हैं, इनिशियल माइनस क्या कर लेते हैं, फाइनल। यदि फाइनल माइनस इनिशियल भी करोगे ना, तब क्या आना चाहिए, नेगेटिव आना चाहिए। तो नेगेटिव का मतलब वहां समझ जाते क्या हो रहा है, एनर्जी में लॉस हो रहा है, ठीक है। तो लॉस ऑफ एनर्जी हम लोग इनिशियल माइनस फाइनल, ठीक है ना। तो इनिशियल क्या है, initial energy half C one V one का होल स्क्वायर, और final energy half, sorry half C one V one का whole square plus half C two V two का होल स्क्वायर। ये इनिशियल एनर्जी है। यहाँ ये देखो initial half C two V two, अब फाइनल क्या है, माइनस का half C one plus C two. अब देखो वी क्या है, यहाँ वी की वैल्यू दे देते हैं, वी की वैल्यू क्या है ये C one V one plus C two V two divided by C one plus C two. तो वी की वैल्यू दे दिए C one V one C two V two, इसका होल स्क्वायर होगा, ठीक है ना। तो ये क्या आ जाएंगे बताओ, half C one V one plus half C two V two minus half C one plus C two ये क्या हो जाएगा C one V one plus C two V two, ये का होल स्क्वायर, ये C one plus C two का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये सी वन कैंसिल, एक कैंसिल आउट होगा ये पूरा, तो ये क्या लिख सकते हैं हम लोग, half C one V one का होल स्क्वायर, ये हो गया ये C one V one plus C two V two divided by two C one plus C two. ये कैलकुलेट करोगे तो ये आ जाएगा loss of energy C one C two V one minus V two का whole square divided by two C C one plus C two, ठीक है ना। ये एनर्जी आ जाएगा आपका लॉस ऑफ एनर्जी, ठीक है ना। C one C two V one minus V two का whole square divided by two C one plus C two का, ये इतना लॉस होगा एनर्जी, ठीक है ना। ये लॉस किसमें होगा एनर्जी, ये जो लॉस हो रहा है एनर्जी का किसमें होगा, जो ELECTROSTATIC POTENTIAL ENERGY है, ये जो हाफ सी वी स्क्वायर है ELECTROSTATIC POTENTIAL ENERGY है, वो हीट के फॉर्म में लॉस होगा। मतलब हीट यहाँ से रिड्यूस, हीट क्या होगा, रिड्यूस होगा, हीट के as a form of heat के फॉर्म में लॉस होगा, ठीक है ना। तो इतना याद रखना है formula C one C two divided by two C one plus C two V one minus V two का होल स्क्वायर। चाहे वी, अब इसमें लिख सकते हो V one is greater than V two, अब V two is a greater than V one, दोनों केस में क्या होगा, यहाँ पे पॉजिटिव टर्म आना है क्योंकि यहाँ स्क्वायर है ना, तो V one is greater than V two और V two is greater than V one, दोनों के केस में क्या होगा, सेम ही आएगा इसमें, ठीक है। तो ये था। तब हम देखेंगे इस पे बेस्ड पे कुछ क्वेश्चन करेंगे, जो लॉस जो हो रहा है एनर्जी का कितना हो रहा है, और एनर्जी स्टोर पे भी कुछ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। अब देखो, अब जो नेक्स्ट है इसी में हम बैटरी का work done by battery calculate करेंगे, और हीट किसी भी, जब हम बैटरी से कैपेसिटर कनेक्ट करते हैं तो कितना हीट रिड्यूस होता है, कितना हीट निकलता है, वो हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है ना। तो वर्क डन बाय बैटरी पहले समझते हैं, वर्क डन बाय बैटरी, ठीक है ना, वर्क डन बाय बैटरी। अब देखो ये कैपेसिटर है, ठीक है, और ये कैपेसिटर से हमने क्या कनेक्ट कर दिया, ये बैटरी कनेक्ट कर दिया, ये वी पोटेंशियल है, इस पे हम पोटेंशियल डिफरेंस वी दे रहे हैं, ठीक है। ये कैपेसिटर सी है।
तो अब क्या होगा, कैपेसिटर चार्ज होगा, ये प्लस और ये माइनस, ठीक है, जानते नहीं, ये प्लस और ये माइनस क्यू। तो देखो energy store in a capacitor हम लोग पढ़े ना, जो यूज होगा इस कैपेसिटर का एनर्जी कितना होगा, हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है ना, हाफ सी वी स्क्वायर होगा। अब देखो यहां से चार्ज निकल रहा है क्या, ये क्यू चार्ज यहां से निकल रहा है क्यू, तो work done by, work done by battery क्या होता है, Q into Q into delta V, delta V मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, और इसका पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, वी है, तो क्यू कितना है, क्यू कैपिटल क्यू, और ये क्या है, डेल्टा वी वी, और क्यू इज इक्वल टू क्या होता है, सी वी ना, तो वर्क डन बाय बैटरी क्या होगा, सी वी इंटू वी, तो ये क्या हो गया, सी वी स्क्वायर। अब देखो ये सी वी स्क्वायर है, वर्क बैटरी कितना वर्क कर रहा है, बैटरी कितना वर्क कर रहा है, सी वी स्क्वायर, और यहां जो कैपेसिटर का कितना एनर्जी स्टोर हो रहा है, हाफ सी वी स्क्वायर। तो कुछ तो है ना इसमें गड़बड़ है ना कुछ, बैटरी ने वर्क किया कितना, सी वी स्क्वायर, और कैपेसिटर के पास एनर्जी कितना स्टोर हुआ, हाफ सी वी स्क्वायर, तो कुछ तो गड़बड़ है। तो ये जो गड़बड़ है उसी गड़बड़ मतलब जितना इसमें दिख रहा है जो कम हो रहा है, इसमें कम हो रहा है ना, तो उसी को क्या बोलते हैं, हीट के फॉर्म में वो रिलीज हो रहा है, as a form of heat के फॉर्म में रिलीज हो रहा है। तो रिलीज क्या होगा बताओ, ये हीट जो रिलीज होगा बताओ, work done by battery C V square और minus half C V square, तो ये हीट के फॉर्म में हाफ सी वी स्क्वायर हो गया, ठीक है ना। कितना रिलीज हुआ हीट के फॉर्म में, हाफ सी वी स्क्वायर। मतलब बैटरी जब वर्क डन करता है सी वी स्क्वायर, तो कैपेसिटर के पास कितना स्टोर हुआ, हाफ सी वी स्क्वायर, तो हाफ सी वी स्क्वायर की कमी हो रहा था ना, तो वो जो एनर्जी वो किसके फॉर्म में रिलीज हुआ है, as a form of heat, ठीक है ना। अब हमें एक और चीज इसमें कुछ पॉइंट याद रखना है बैटरी के केस में। वैसे मैं करंट इलेक्ट्रिसिटी पहले पढ़ाया हूं तो वो सारी चीज बताया हूं। अब देखो जैसे ये बैटरी ऐसे है, बैटरी कैसे है, वी पोटेंशियल है इस पे, चार्ज क्यू इस तरह से ट्रांसफर हो रहा है, तो वर्क डन बाय बैटरी क्या होता है, क्यू इंटू वी। अब हम जा किधर से रहे, अपना पाथ कहाँ है, यहाँ पे वी है और ये जीरो है, इस साइड से इधर आ रहे हैं, तो वर्क डन बाय बैटरी क्या होगा, पॉजिटिव या नेगेटिव, नेगेटिव होगा। देखो प्लस से माइनस जब हम जब भी जाए तो क्या होगा, नेगेटिव, ठीक है ना। तो ये फर्स्ट पॉइंट हमें याद रखना है। और सेकंड पॉइंट जो है इसी में, यदि यही बैटरी है और चार्ज जो आ रहा है इस तरह से क्यू आ रहा है, यहाँ वी पोटेंशियल है ये जीरो, ठीक है ना, तो इसका क्या है, वी पोटेंशियल. अब वर्क डन कहाँ से हम लोग आ रहे हैं, इस साइड से, जीरो से वी के तरफ, चार्ज जो आ रहा है जीरो से वी के तरफ, तो ये क्या होगा बताओ, work done by battery Q into V तो होगा, Q into we तो होगा, लेकिन माइनस से प्लस है तो माइनस से प्लस क्या होगा, प्लस होगा। तो यहाँ पे वर्क डन बाय बैटरी कितना होगा, इतना प्लस का वोल्ट, ठीक है ना। इसी में हम आगे करेंगे। और देखो ये जो हम लोग सर्किट बनाया था अभी अभी, ये सर्किट कैपेसिटर है और ये कैपेसिटर से क्या कनेक्ट कर दिए थे, बैटरी कनेक्ट कर दिए थे। ये सी इसका CAPACITANCE है, ठीक है ना, सी CAPACITANCE है और चार्ज ऐसे फ्लो हो रहा था, लेकिन ये एक्चुअल रियल सर्किट नहीं है, ये, ये रियल सर्किट नहीं है, ठीक है ना, रियल सर्किट नहीं है। अब बेसिक सर्किट जो होता है, बेसिक इस तरह से सर्किट होता है, ये रेजिस्टेंस भी होता है कुछ उसका, और ये कैपेसिटर है, ठीक है ना, और ये बैटरी के, इसका पोटेंशियल डिफरेंस V है, तो यहाँ क्या होगा V और यहाँ क्या होगा जीरो, ठीक है ना। यहाँ V है तो यहाँ भी क्या होगा V, यहाँ जीरो है और कैपेसिटर अभी चार्ज नहीं है तो इनिशियली क्या होगा जीरो, ठीक है ना, इनिशियली जीरो होगा तो यहाँ से करंट I flow हो रहा है, I कितना होगा, इन दोनों के बीच में क्या होगा V minus zero divided by resistance इसका R, तो ये V by R। अब बैटरी जब हम कनेक्ट किए हैं तो कनेक्ट किए तो यहाँ से चार्ज फ्लो हो रहा है और चार्ज फ्लो होगा धीरे धीरे, तो ये कैपेसिटर क्या होगा, चार्ज होता रहेगा, ये चार्ज होगा। ये सर्किट ऐसा देखते हैं, फिर से सर्किट ये देखते हैं, ये कैपेसिटर, कैपेसिटर V है, ये V और ये जीरो। अब देखो धीरे धीरे एक चार्ज हो रहा है ना, तो इस पे क्या होगा प्लस Q और इस पे क्या होगा माइनस Q, ये CAPACITANCE C है, ठीक है ना। तो कैपेस ये रेजिस्टेंस R है तो यहाँ भी क्या होगा V और यहाँ क्या होगा जीरो। अब चार्ज जब हो रहा है तो यहाँ इस पॉइंट पे इस पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होगा ना, पोटेंशियल डेवलप होगा, और Q is equal to क्या होता है CV, तो V is equal to क्या होगा Q by C, तो यहाँ क्या हो जाएगा Q by C। तो ये जो करंट है ना इस रेजिस्टेंस में बताओ, अब करंट जो होगा इन दोनों के बीच का जो करंट जो रेजिस्टेंस में फ्लो होता है उन दोनों टर्मिनल के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस है डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस। तो ये जो करंट होगा इसमें, ये वाला करंट, तो potential difference V minus Q by Q by C, ठीक है ना, डिवाइडेड बाय आर। अब एक टाइम ऐसा आएगा जब CAPACITANCE क्या होगा, फुल्ली चार्ज हो जाएगा। अब फुल्ली चार्ज होगा तो क्या होगा, ये जो Q by C है, Q by C बताओ, Q by C किसके इक्वल होगा, V के इक्वल होगा।
कब होगा वी के इक्वल? जब CAPACITANCE, कैपेसिटर जो है कंप्लीटली चार्ज हो जाए, फुल्ली चार्ज हो जाए, तो Q by C किसके इक्वल हो जाएँगे? V के इक्वल हो जाएँगे। तो यहाँ से हम बता सकते हैं, ये बताओ आई, आई क्या हो जाएगा? ये V Q by C minus Q by C divided by R, तो करंट क्या हो जाएगा? ये जीरो, करंट जीरो हो जाएगा ना। तो जब ये करंट जीरो हो जाएगा इस सर्किट में, तो इस स्टेट को बोलते हैं हम लोग कौन सा स्टेट? Steady state, steady state, ठीक है ना। कौन सा स्टेट बोलते हैं? स्टेडी स्टेट। कब? जब इस सर्किट में करंट की वैल्यू जीरो हो जाए, और करंट जब जीरो हो जाए तो ये रेजिस्टेंस कौन, कोई काम का नहीं रहेगा। वो रेजिस्टेंस जो है क्या होगा? एक वायर की तरह बिहेव करेगा, ठीक है ना। सर्किट जो बनेगा एक, ये जो रेजिस्टेंस है कैसा बिहेव करेगा? एक वायर की तरह, ठीक है ना। तो ये सर्किट ऐसा अब बनेगा, ये, ये जो सर्किट है इस तरह से अब बनेगा ये सर्किट, ये, ये क्योंकि वो सारा का सारा पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे डेवलप हो गया, ये प्लस यहाँ पे क्या होगा बताओ, ये जो होगा V जो होगा किसके इक्वल हो जाएगा? Q by C, और इधर क्या हो जाएगा ये, ये CAPACITANCE C, ये प्लस Q और इधर ये माइनस Q। तो ये इस स्टेट जो स्टेडी स्टेट के बाद का स्टेट आएगा, ये अब देखो स्टेडी स्टेट से पहले वाला जो स्टेट होगा वो बिफोर स्टेडी स्टेट होगा, और बिफोर स्टेडी स्टेट में क्या होगा, रेजिस्टेंस भी है और CAPACITANCE भी है, तो वो आर भी है और सी भी है, तो उसको बोलते हैं आरसी सर्किट। हम लोग स्टडी करते हैं आरसी सर्किट। और एक है स्टेडी स्टेट के बाद वाला स्टेट, ये ऐसा सर्किट बनता है सिर्फ उसमें CAPACITANCE ही कंसीडर कर, कर, करते हैं, तो वो वाला जो स्टेट होता है उसे हम बोलते हैं आफ्टर स्टेडी स्टेट। तब अब हम लोग आफ्टर स्टेडी स्टेट वाला कंडीशन पे कुछ क्वेश्चन करेंगे और उससे हीट फाइंड आउट करेंगे, ठीक है ना। तो आपको क्या याद रखना, कैपेसिटर को दो, कितने पार्ट में, यहाँ जो स्टेट है दो पार्ट, दो स्टेट में डिवाइड किए हैं, बिफोर स्टेडी स्टेट और after state, steady state. Before steady state में हम लोग क्या स्टडी करते हैं, आरसी सर्किट, और आफ्टर स्टेडी स्टेट में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, ओनली CAPACITANCE के बारे में हम डिस्कस करेंगे और इससे हम हीट कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो अब हेडिंग देना है after state, steady state, capacitor in है आफ्टर स्टेडी स्टेट, ठीक है। देखो एक क्वेश्चन है, ये एग्जांपल देखते हैं, ये एक क्वेश्चन है, ये कैपेसिटर है, ठीक है, और ये इस पे टू वोल्ट का बैटरी लगा हुआ है, ये इसमें टू वोल्ट का बैटरी है और ये पहले से इस कैपेसिटर में प्लस जो पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप है वी वोल्ट, सी CAPACITANCE है और पहले से डिफरेंस पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप है वी वोल्ट का, ठीक है ना। पहले से कितना डेवलप है वी वोल्ट का, तो हमें इस सर्किट में कितना हीट जनरेट होता है वो कैलकुलेट करना है, ठीक है ना। तो अब देखते हैं, ध्यान देना, अब इस पे चार्ज पहले में कितना स्टोर है, इसका मतलब पहले से V पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप है तो Q is equal to क्या होता है CV। तो इस वाले प्लेट पे क्या होगा प्लस CV और इस वाले पे क्या होगा माइनस CV, ठीक है ना। अब कैपेसिटर कितना, अब चार्ज कितना तक हो सकता है फाइनल बताओ, टू वोल्ट का है तो मैक्सिमम टू वोल्ट इस पे हम दे सकते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप करवा सकते हैं। तो अब देखते हैं जो नया सर्किट बनेगा ये, ये देखो टू वोल्ट का है बताओ, तो अब कितना होगा CAPACITANCE सी तो वही चेंज नहीं होने वाला है, तो अब इस पे कितना डेवलप हो जाएगा बताओ, अब तो कितना हो जाएगा, ये माइनस है ये वाले, तो माइनस क्या होगा टू सी वी, और इस साइड क्या हो जाएगा प्लस का टू सी वी होगा ना, क्योंकि अब इस पे तो माइनस टू we इधर, क्योंकि नेगेटिव वाला ये है और ये पॉजिटिव, तो इधर क्या होगा टू we, तो माइनस टू सी वी अब प्लस टू सी वी इस पे डेवलप हो रहा है। अब देखते हैं तो चार्ज जो है ना इसमें क्या हो रहा है, देखो पहले प्लस सी वी था, अब कितना हो गया चार्ज इस प्लेट पे, कंपेयर करो पहले वाले से कंपेयर करो, पहले सी वी था अब कितना हो गया माइनस टू सी वी, कितना हो गया माइनस टू सी वी चार्ज हो गया। तो हमें देखो तो कितना चार्ज यहां से, इसका मतलब निकल रहा है ना चार्ज, इस वाले से चार्ज क्या हुआ निकल गया, तो निकल कितना गया थ्री सी वी। नहीं तो ऐसे हम याद करने, ऐसे सोचो निकल रहा है चार्ज तो इससे क्या होगा नेगेटिव होगा, तो यहां सीवी है, इससे निकल रहा है कितना थ्री सीवी, तो कितना बचा माइनस टू सीवी, ठीक है ना, कितना बचा माइनस टू सीवी, तो ये देखो minus two CV three CV निकल रहा है। अब इस पे देखो माइनस सीवी है और इस पे आ रहा है चार्ज, इनकमिंग चार्ज है कितना थ्री सीवी, तो इस पे माइनस सीवी था अब प्लस थ्री सीवी आ रहा है इस पे, तो कितना बचा बताओ, प्लस टू सी वी हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है ना। तो ऐसे हम देखेंगे, कैसे देखेंगे हम बताओ, इस तरह से जो कितना चार्ज निकल रहा है इस पहले वाला सर्किट से हम दूसरे वाले सर्किट को कंपेयर करेंगे, ठीक है ना। प्लस सी वी था, अब दिख रहा है भाई यहाँ तो माइनस टू सी वी हो गया, तो चार्ज कहाँ गया, तो चार्ज निकल गया यहाँ से, तो निकल गया तो कितना निकल गया चार्ज, तो थ्री सी वी, तो प्लस सी वी था इसमें से निकल गया माइनस थ्री सी वी, तो कितना बचा माइनस टू सी वी, तो माइनस टू सी वी यहाँ बच गया, ठीक है ना। अब देखो थ्री सी वी निकल, अब देखो इस पे माइनस सी वी था, कितना आ रहा है इस पे इनकमिंग चार्ज हुआ तो कितना, तो three C V, minus C V plus three C V, तो कितना बचा टू सी वी, तो प्लस टू सी वी। हाँ अभी बताया था, तो थ्री सी वी इधर से निकलेगा चार्ज, बताया थ्री सी वी और ये थ्री सी वी इधर, तो देखो बैटरी के द्वारा वर्क डन कितना होगा, वर्क डन बाय बैटरी कितना होगा बताओ, work done by battery charge three C V है ना, कितना जा रहा है इधर से चार्ज थ्री सी वी, और ये चार्ज कैसे जा रहा है माइनस से प्लस, चार्ज का डायरेक्शन देखना है, चार्ज कहाँ से जा रहा है, ये माइनस टू प्लस, माइनस से प्लस, तो वर्क डन बाय बैटरी क्या होगा प्लस, और कितना होगा क्यू इंटू सी वी, तो क्यू कितना है थ्री सी वी और वी, वी कितना है तो टू we, तो ये टू we, तो वर्क डन बाय बैटरी क्या हो जाएगा बताओ सिक्स सी वी स्क्वायर, ठीक है, ये वर्क डन बाय बैटरी। अब यहां से देखते हैं जो कैपेसिटर का इनिशियल एनर्जी कितना है और फाइनल, क्योंकि कैपेसिटर का एनर्जी तो चेंज होगा ना, पहले कैपेसिटर में वी वोल्ट का पोटेंशियल था, अब टू वी वोल्ट का हो गया, तो एनर्जी तो चेंज हो गया है ना, क्योंकि चार्ज यहाँ पे चेंज हो रहा है। तो इनिशियल एनर्जी देखते हैं यहाँ पे कैपेसिटर का initial energy U I half C V square, half C V square हो गया ना, CAPACITANCE सी है और वी क्या है वी वोल्ट, तो हाफ सी वी स्क्वायर हो गया इनिशियल एनर्जी। अब फाइनल एनर्जी कैपेसिटर का कितना होगा, अब देखो हाफ कैपेसिटर CAPACITANCE सी तो वही रहेगा, इसका पोटेंशियल कितना हो गया two volt, minus two volt है, उल्टा है लेकिन माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा ना, तो टू वोल्ट का होल स्क्वायर, तो कितना होगा हाफ सी, टू का कितना होगा फोर वी स्क्वायर, ये टू कैंसिल, तो you final कितना हो जाएगा बताओ, ये टू सी वी स्क्वायर, ठीक है ना। तो change in energy in capacitor कितना होगा बताओ, तो ऐसे हम कह सकते हैं जो वर्क डन जो इसका हीट निकालेंगे ना, हीट का फॉर्मूला, तो battery work done by battery minus U final minus U initial, ठीक है ना। ये फॉर्मूला याद रखना है। जो चेंज हम निकालेंगे ना, अरे कैपेसिटर ऐसे निकालते थे ना, एनर्जी में हीट में कितना लॉस हुआ है, तो हीट में जो लॉस हुआ है वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो वो कैलकुलेट करते हैं ना, बैटरी का वर्क डन माइनस कैपेसिटर का जो एनर्जी स्टोर वही है। तो अब कैपेसिटर का जो फाइनल है इनिशियल माइनस कर देंगे, तो बताओ वर्क डन बाय बैटरी कितना है, six C V square, six C V square minus U final कितना है, two C V square, two C V square, U initial कितना है, हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है। अब देखो ये two C V square minus तो वन बाई ये कितना हो जाएगा, three by two C V square, तो हीट हो जाएगा सिक्स सी वी स्क्वायर और minus three by two C V square, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका heat twelve minus three nine by two C V square. इतना हीट में, हीट के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होगा, ठीक है ना। एक प्रैक्टिस करना है फिर से क्वेश्चन नेक्स्ट, देखो यही सेम क्वेश्चन है, एक प्रैक्टिस करना है आप लोगों को। ये सी CAPACITANCE है, ये यहाँ पे पहले से ये टू वोल्ट है, प्लस माइनस टू वोल्ट ही है, और ये वी वोल्ट है। अब ये करना है तो first step, step by step करो। पहला स्टेप क्या है, पहला स्टेप है यहाँ पे चार्ज, तो ठीक है ना, पहला स्टेप यहाँ पे देखो चार्ज पोटेंशियल V है टू we, तो Q is equal to C V, तो C into two we, तो प्लस क्या होगा ये टू सी वी. अब इस पे कितना हो जाएगा माइनस टू सी वी, तो फर्स्ट स्टेप अपना कंप्लीट हो गया। अब चाहो तो इनिशियल, अब इसका इनिशियल कैपेसिटर का एनर्जी निकाल लो, you initial. Second step है you initial, तो हाफ सी वी कितना है टू we का whole square. Second first step में क्या है, चार्ज क्या देना है कैपेसिटर के दोनों प्लेट पे दिखाना है, तो दिखा दिए हो। सेकेंड स्टेप है जो कैपेसिटर का इनिशियल एनर्जी, तो इनिशियल एनर्जी निकाल लिए, तो ये कितना हो जाएगा फोर होगा, फोर टू कैंसिल आउट होगा तो टू सी वी स्क्वायर। अब नया सर्किट बनाओ, कितना अब फाइनल पोटेंशियल इस बैटरी के अकॉर्डिंग होगा। थर्ड स्टेप है, ये था फर्स्ट स्टेप, सेकेंड स्टेप ये, थर्ड स्टेप में क्या करना है, ये जो कैपेसिटर है उस कैपेसिटर को फिर से पोटेंशियल कितना हो जाएगा बताओ अब, फाइनल पोटेंशियल जो बैटरी का पोटेंशियल है वो होगा। तो बैटरी का V है, बैटरी का V है, उल्टा बना दिए थोड़ा, ये वाला डायरेक्शन लो बैटरी का ये, ठीक है, ये बैटरी का लेते हैं, बैटरी का वी है तो बताओ ये सी है, अब कितना होगा बताओ फाइनल, तो ये प्लस सी वी और ये कितना हो जाएगा माइनस सी वी। अब देखो थर्ड स्टेप हो गया, अब फोर्थ स्टेप क्या है अपना, जो चार्ज देखना है पहले वाला से कंपेयर करो, पहले टू सी वी था अब सी वी है इसमें, पहले कितना था टू सी वी, अब कितना है सी वी। तो इसमें से चार्ज क्या हुआ, ये पहला जो स्टेप था ये टू सी वी, ये फोर्थ स्टेप में चार्ज का REDISTRIBUTION करना है, चार्ज REDISTRIBUTION करना है, थर्ड स्टेप में ही कर देते हैं। तो टू सी वी था, अब इसमें से सी वी निकाल दिए चार्ज, तो निकल रहा है तो माइनस सी वी, तो कितना बचा ये सी वी ना, तो यहाँ पे सी वी, यहाँ सी वी आ रहा है तो इधर एंटर, एंटर करेगा ना चार्ज, तो यहाँ देखते हैं माइनस टू सी वी था और चार्ज प्लस सी वी आ रहा है, तो ये कितना हो जाएगा बताओ माइनस सी वी, तो ये माइनस सी वी हो गया। अब फोर्थ स्टेप में क्या करेंगे, वर्क डन बाय बैटरी निकालेंगे। वर्क डन बाय बैटरी, देखो चार्ज इधर ऐसे ये सीवी चार्ज है तो ये प्लस से माइनस क्या है डायरेक्शन, प्लस टू माइनस, अब प्लस से माइनस जाएगा तो वर्क डन बाय बैटरी क्या होगा नेगेटिव, तो नेगेटिव ऑफ कितना वी सी वी स्क्वायर, ये सी वी स्क्वायर, ये हो गया फोर्थ स्टेप में वर्क डन बाय बैटरी निकाल लिया। अब final potential energy of capacitor, तो you final, you final क्या होगा हाफ सी वी स्क्वायर, तो पोटेंशियल we और CAPACITANCE सी, तो कितना हो जाएगा हाफ सी वी स्क्वायर। अब फाइनल फिफ्थ स्टेप में क्या करेंगे, हीट कैलकुलेट करेंगे, तो हीट क्या होगा work done by battery minus U final minus U initial, यही होगा ना। तो work done by battery, battery कितना है वर्क डन सीवी माइनस का सीवी स्क्वायर, you final कितना है, यू फाइनल है half C V square, half C V square minus U initial कितना है टू सी वी स्क्वायर, तो माइनस का टू सी वी स्क्वायर, तो ये क्या होगा माइनस सी वी स्क्वायर, ये, ये half C V square minus two, तो ये कितना हो जाएगा three minus three by two, minus minus क्या होगा यहाँ पे plus three by two C V square, three by two C V square यहाँ ये करेंगे तो क्या हो जाएगा एलसीएम, तो हाफ सी वी स्क्वायर, तो इतना हीट रिलीज होगा।
तो इस तरह से हम कर सकते हैं क्वेश्चन, कैसा भी क्वेश्चन आया हम लोग हीट निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो फिफ्थ स्टेप, जो पाँच स्टेप हैं, इस पाँच स्टेप को फॉलो करना है। फर्स्ट स्टेप था पहले से चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन करना, इस पे जो इनिशियल चार्ज है वो दे दिए। सेकेंड स्टेप है initial potential energy find out कर लिए। थर्ड स्टेप है क्या कर लिए, फिर से रीड्रॉ कर लिए सर्किट और जो फाइनल पोटेंशियल है उसमें दिखा दिए और फाइनल चार्ज भी दिखा दिए कैपेसिटर में। फोर्थ स्टेप है वर्क डन बाय बैटरी और फाइनल पोटेंशियल एनर्जी। और फिफ्थ में फॉर्मूला हीट का work done by battery minus U final minus U initial energy, ठीक है।